Hello Dosto, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो DATA SCIENCE से रिलेटेड है। जो लोग भी DATA SCIENCE या डेटा फील्ड में जाने के लिए इंटरेस्टेड हैं, उन लोग के लिए आज का वीडियो जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। और साथ ही जो लोग अभी MBA करके निकल रहे हैं उनके लिए क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं मार्केट में आफ्टर एन MBA, उसके बारे में हम लोग आज थोड़ा बात करेंगे। और मैं ऐसे top 10 DATA SCIENCE CAREER options बताऊंगा जो कि आप लोगों के लिए अवेलेबल है मार्केट में soon after you complete your MBA। तो बिना देरी किए हुए थे दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। अब यहाँ पे मैंने 10 करियर ऑप्शंस बताए हैं दोस्तों जो कि डेटा से रिलेटेड हैं। और आजकल के मार्केट में आपको तो पता ही है कि डेटा कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उसको मैनेज करने के लिए क्या-क्या टूल्स लग रहे हैं, उनके बेसिस पे जो है ये सारी पोजीशंस ओपन है। और क्योंकि आप लोग MBA करके निकले होंगे तो डेफिनेटली जो है आप लोगों को इसके बारे में आइडिया होगा, लेकिन हाँ, आप लोगों को मार्केट में क्या-क्या जॉब्स हैं उनके बारे में आइडिया नहीं होगा, तो उसी के बारे में जो है मैंने यहाँ पे बताया हुआ है। अब यहाँ सबसे पहला जो जॉब है दोस्तों जो मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा रहा हूँ वो है मशीन लर्निंग इंजीनियर की, जो कि मार्केट में अवेलेबल है और बहुत ही अच्छा खासा पैकेज मिलता है दोस्तों इसमें, ठीक है। देन सेकंड जॉब जो है वो है डेटा आर्किटेक्ट की, जो कि आप लोगों को मिल जाता है, अच्छी बड़ी-बड़ी कंपनियों में मिलता है ये भी, और इसमें भी जो है पैकेज अच्छा खासा जाता है दोस्तों। तीसरा है स्टैटिस्टिशियन का जॉब, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट जॉब होता है और ये भी जो है बड़ी-बड़ी कंपनी में ही मिलता है, तो इसके लिए भी जो है आप लोग देख सकते हैं। देन अगला आता है डेटा एनालिस्ट। डेटा एनालिस्ट की प्रोफाइल जो है वो आफ्टर MBA भी देखी जा सकती है और अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है उसके बाद भी देखी जा सकती है। इसमें हालांकि जो एंट्री लेवल है वो बहुत इजी है, आप बहुत ज़्यादा इजी भी नहीं बोलूँगा मैं, but you need to learn some skills, चाहे वो एडवांस एक्सेल के तौर पे हो, चाहे वो पाइथन के तौर पे हो, थोड़ी प्रोग्रामिंग स्किल्स भी हल्की फुल्की आप लोगों को आनी चाहिए। अगर नहीं भी आती तो कोई परेशानी नहीं है, आपका एडवांस एक्सेल जो है अगर आपका अच्छा है तो जो है आप डेटा एनालिस्ट की फील्ड में जो है शुरुआत ले सकते हैं। फिर अगला आता है एप्लीकेशन आर्किटेक्ट। एप्लीकेशन आर्किटेक्ट भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट जॉब रोल है दोस्तों, जो आप लोगों को बड़ी-बड़ी कंपनियों में मिल जाती है और अच्छा खासा पैकेज जो है इसमें ऑफर होता है। फिर अगला आता है market research analyst. Market research analyst की प्रोफाइल बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाती है और ये रोल जो है आप लोगों को बहुत ज़्यादा मदद करता है मार्केट को एनालाइज करने में, रिसर्च करने में, और आप जो है उसके हिसाब से जो है अपना डेटा अपनी कंपनी को जो है प्रेजेंट कर सकते हैं। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा स्प्रेडशीट्स वगैरह की ज़रूरत होती है, तो आप लोगों को एडवांस एक्सेल की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, तो उसके ऊपर अपना हाथ जो है ज़रूर बैठा के रखें। फिर अगला आता है बिजनेस एनालिस्ट ट्रांसलेटर। ये बिजनेस एनालिस्ट में कंफ्यूज मत होइएगा, बिजनेस एनालिस्ट एक अलग प्रोफाइल है, ये बिजनेस एनालिस्ट ट्रांसलेटर की प्रोफाइल है, ठीक है। ये भी एक आ, मुझे इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन ये प्रोफाइल मार्केट में एग्जिस्ट करती है, तो इसके बारे में भी आप लोग जो है आ, देख सकते हैं और इसके लिए भी तैयारी आप लोग कर सकते हैं। फिर अगला आता है डेटा साइंटिस्ट। डेटा एनालिस्ट का जो बड़ा पार्ट है वो है डेटा साइंटिस्ट। आप लोग अगर अच्छे से मेहनत करते हैं और डेटा एनालिस्ट के प्रोफाइल पे अच्छे से काम करते हैं और आगे चल के धीरे धीरे जो है अलग अलग टूल्स एंड टेक्निक्स जैसे टैबलू हो गया, पावर बीआई हो गया, पाइथन में आप लोग काम करने लगते हैं, फिर आर में आप लोग काम करने लगते हैं। तो जैसे जैसे आपका आपकी स्किल्स बढ़ेंगी वैसे वैसे जो है आप लोगों का ट्रांजिशन जो है डेटा साइंटिस्ट के तरफ हो सकता है। और अगर आपकी कंपनी में DATA SCIENCE की साइंटिस्ट की पोजीशन खाली है और आप एज ए डेटा एनालिस्ट काम कर रहे हैं तो इंटरनल जॉब पोस्टिंग के थ्रू भी जो है आप लोग डेटा साइंटिस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अगर वो सारे टूल्स एंड टेक्निक्स आपको आते हैं और उसमें आप लोग काम करते हैं तो। फिर लास्ट के दो पोजीशंस हैं दोस्तों, वो बहुत ही बड़ी प्रोफाइल्स हैं। आ, वो है एक तो सीनियर सीटीओ की प्रोफाइल है, चीफ टेक्निकल ऑफिसर की है, और अगली है सीडीओ चीफ डेटा ऑफिसर की। ये दोनों प्रोफाइल जो है बहुत ही बड़ी प्रोफाइल हैं, इनके लिए आप लोगों को जो है बहुत सारी टूल्स एंड टेक्निक्स आनी चाहिए और साथ ही जो है टीम मैनेज करना आना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें हैं क्योंकि बहुत ही बड़ी प्रोफाइल है, लेकिन ये प्रोफाइल्स भी जो है आप लोगों को आफ्टर एन MBA जो है मिल जाती हैं। तो ये कुछ दस जॉब रोल्स थी दोस्तों जिनको मैं आप लोगों को बताना चाहता था कि अगर आप लोग DATA SCIENCE फील्ड में इंटरेस्टेड हैं, और क्योंकि ये बहुत ही डायनेमिक फील्ड है और काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस कर रही है फ़िलहाल के दिनों में, तो इसमें अगर आप लोगों को करियर बनाना है तो ये दस जॉब रोल हैं जिनको आप देख सकते हैं। ऊपर के आठ जो हैं आप लोगों को स्टार्टिंग में मिल जाएंगे, लेकिन लास्ट के जो दो हैं उनके लिए आप लोगों को मेहनत करना पड़ेगा, फिर आगे चल के वो आप संभाल सकते हैं। आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं ऐसे ही नए नए कंटेंट जो है आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। और, और बस दोस्तों अपना ख्याल रखें, मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में। धन्यवाद।